गवर्नमेंट जॉब के जाल में फंस रहे हो, क्या आप भी इनमें से हो और नहीं हो? हम बात करने वाले इस टॉपिक पे। गवर्नमेंट जॉब एक साइड से आपको अगर लाइफ में स्टेबिलिटी दिलाता है तो दूसरे साइड से आपके लिए वो एक जाल भी हो सकता है जिसमें आप फंस जाओगे और आपको कोई भी सक्सेस नहीं मिल सकता है।
Subscribe कीजिए अपने चैनल Sumit Zone को और वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए घंटी को दबाना बिल्कुल ना भूलें।
हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम सुमित है और आप देख रहे हैं Sumit Zone. हमने अपने चैनल पे बहुत सारे कोर्सेज़ को रिव्यू किए हैं। ये वो कोर्सेज हैं जो आपको 100% जॉब दिलाती हैं बैंकिंग सेक्टर में, IT sector में, इंश्योरेंस सेक्टर में, प्राइवेट कंपनीज में। आप जाएं, इन प्लेलिस्ट को चेक करें, आपको वीडियो ज़रूर बेनिफिशियल होगी। अगर आप गवर्नमेंट जॉब प्रिपेयर करने वाले हैं, अगर आप गवर्नमेंट जॉब में ही जाने वाले हैं, let it be any field, आप किसी फील्ड में जाने वाले हो, अगर आपकी फोकस गवर्नमेंट जॉब ही है तो आपकी फोकस क्लास ट्वेल्थ तक तो होगी। आफ्टर क्लास ट्वेल्थ मुझे गवर्नमेंट जॉब में जाना है, या फिर नहीं है तो आप में ये चीज़ें होनी चाहिए कि जब आप ट्वेल्थ पास करते हो, आप जब इन ग्रेजुएशन, अगर आप जब ग्रेजुएट में रहते हो फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में, तो आपके दिमाग में तो टोटली ये होगा ना कि आपको इसके बाद गवर्नमेंट जॉब ही करनी है। अगर नहीं है तो ये चीज़ें होनी चाहिए, क्योंकि आपके पास स्टार्टिंग में होते हैं थ्री इयर्स। आप जब ग्रेजुएशन में नाम लिखाते हो तो year one, year two, year three, आपके पास थ्री इयर्स होते हैं। अगर जिस भी बंदे के पास ये फोकस है कि उसे गवर्नमेंट जॉब में जानी है और वो बंदा अगर टोटली इन तीन सालों में अच्छा से फोकस करके पढ़ाई करे गवर्नमेंट जॉब की, तो उसे within a year after graduation job निकल जाती है। क्या आप समझ पा रहे हैं कि मैं आपको क्या कहना चाहता हूँ? मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं, अगर आप अपने ग्रेजुएशन के स्टार्टिंग ईयर से ही टोटली फोकस कर देते हो गवर्नमेंट जॉब की तैयारी में, तो आपको विद इन अ ईयर और टू ईयर आपके ग्रेजुएशन के बाद आपको हंड्रेड परसेंट जॉब लग जाएगी। अगर आपने हंड्रेड परसेंट दिया है तो अपनी प्रिपरेशन में, अगर नहीं दिया है, आपने फांकी मारा है, आपने यहाँ वहाँ घुमा है, तो फिर आपने अपना सिर्फ तीन साल तो बर्बाद किया ही है। उसके बाद आपके ग्रेजुएशन के बाद भी आपके दो साल तीन साल बर्बाद होंगे। ये ऐसा क्यों कह रहा हूँ मैं? क्योंकि आज के डेट में आउट ऑफ हंड्रेड परसेंट सिर्फ फाइव परसेंट लोग ऐसे हैं जिनको after graduation within a year job लग जाती है। ऐसे दिमाग बहुत कम के पास ही मिला है जो कि after graduation within a year उन्हें जॉब लग जाती है। बाकी लोग वहाँ पर कम से कम मेहनत करते रहते हैं तीन साल, दो साल, चार साल, पाँच साल, और किसी की मेहनत तो ख़त्म ही नहीं होती है, किसी का टाइम ख़त्म ही नहीं होता है। तो जिसका टाइम ख़त्म नहीं होता है प्रिपरेशन करने का, उसी को कहते हैं गवर्नमेंट जॉब के जाल में फंस रहे हो। क्योंकि अगर आप स्टार्टिंग से प्रिपेयर करते विद इन your graduation होते हुए आपके पास तीन साल था, मैक्सिमम आप कितना दोगे? आप ट्वेंटी वन ईयर्स में ग्रेजुएट हो जाते हो मिनिमम। उसके बाद आप कितना समय देना चाहते हो गवर्नमेंट जॉब के लिए? आपके दिमाग में कुछ भी तो बातें होगी ना कि मैं चौबीस साल तक, पच्चीस साल तक समय दूंगा गवर्नमेंट जॉब को, नहीं हो पाती है तो मैं अपनी फिर फील्ड ही चेंज कर दूंगा। अगर आप ये सब स्टेप्स नहीं लेते हो तो फिर आप खुद को गवर्नमेंट जॉब के जाल में फंसा रहे हो। और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि ये स्टेप नहीं लेते हैं क्योंकि उनके पास एज क्राइटेरिया दिया गया है। अगर आप एससी हैं तो पाँच साल, एसटी हैं तो पाँच साल, ओबीसी है तो थ्री इयर्स।
लोगों को एज रिलैक्सेशन मिलता है। आपको मैं साफ साफ बता दूं कि एक साल दो साल तो सिर्फ आपको पैटर्न समझने में लगते हैं। मैंने साफ साफ कहा कि फाइव परसेंट के पास ऐसा दिमाग है जो कि विद इन अ ईयर वो किसी जॉब को निकाल लेते हैं, किसी भी फील्ड के जॉब को। अदरवाइज एक साल दो साल तो आपको समझने में लगता है कि ये सिलेबस है और ये पैटर्न है। तो इतना ईजी कोई भी फील्ड नहीं है गवर्नमेंट जॉब में एग्जाम निकालने की। तो इसको कहते हैं गवर्नमेंट जॉब का जाल। आप इस जाल में खुद को खुद से डालते आ रहे हो क्योंकि आपके पास पहले से माइंडसेट नहीं था। आपको माइंडसेट नहीं था कि आपको ग्रेजुएशन में करना क्या है। आपने सिंपली एंजॉय करते हुए ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया, आपने तीन साल बर्बाद कर दिया। उसके बाद आप इस फील्ड में आए, तैयारी किए, आपको दो साल में ये समझ में आया कि पैटर्न क्या है, सिलेबस क्या है। उसके बाद आप काम कर रहे हो अपनी स्पीड पे और अपनी एक्यूरेसी पे। अगर आप उसी समय ध्यान दे दिए होते विद इन ग्रेजुएशन, तो आपके पास तीन साल का समय था, उस समय आपकी तैयारी अच्छे से हो जाती। Within one year, within two year after graduation exam तो पक्का निकलता है। अगर आपकी एग्जाम पाँच साल में नहीं निकल पाती है, मतलब कि आपने तैयारी किया with in graduation three year, फिर आप तैयारी किए ग्रेजुएशन के बाद दो साल, आपने टोटली तैयारी कर लिया पाँच साल, तो अब आप कितना टाइम दोगे इस चीज़ को? आप खुद ही सोचो, क्या आप अपनी पूरी उम्र दे दोगे इसको ताकि आप किसी और फील्ड में ना आ सको? यहाँ पर एक माइंडसेट बहुत ही ज़रूरी है कि आफ्टर ग्रेजुएशन आप अपने उम्र के कितने साल तक देना चाहते हैं गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करने में। इससे पहले नहीं हो पाया तो मैं अपनी फील्ड स्विच कर लूँगा, हो गया तो अच्छी बात है। ये चीज़ आपकी माइंडसेट होनी चाहिए। बात करते हैं जो नॉर्मल एग्जाम होता है उसकी जो एज क्राइटेरिया होती है जनरल कैंडिडेट्स के लिए, वो आपको मिनिमम थर्टी ईयर्स होगी। वहीं S T, S C, O B C के लिए कितना होता है, थर्टी फाइव ईयर होगा। मतलब कि जनरल कैंडिडेट्स को आपको विद इन थर्टी ईयर्स ये संभलना है, उसको एक टारगेट फोकस करना हो कि मुझे इतने साल से पहले करना है, क्योंकि अगर मैं इसमें नहीं कर पा रहा हूँ तो मुझे अपना फील्ड और स्विच करना है, मेरे पास और भी फील्ड होने चाहिए प्राइवेट बैंक्स में, प्राइवेट कंपनीज में काम करने के लिए। क्योंकि आपको काम तो करना ही है ना, क्योंकि इस दुनिया में जी रहे हो, अगर आप लड़की लड़का कोई भी हो तो एक सर्टेन एज के बाद आपको शादी करने का बर्डन आप पे आएगा, आपको शादी करना है। सपोज लड़की आपको टेंशन नहीं है शादी करने की, बट आपके घर वाले तो डालेंगे प्रेशर ना। और आपका पहला माइंडसेट क्या था, आपको जॉब लेना था। आपके पास जॉब आज के डेट में है नहीं, आपका सिर्फ समय निकलता जा रहा निकलता जा रहा है। तो आपको एक टारगेट फोकस करना हो। एज ए जनरल कैंडिडेट्स मेरी अगर एज क्राइटेरिया थर्टी ईयर्स है तो मुझे ट्वेंटी सिक्स तक मुझे खुद को सेट करना है। अगर मैं सेट खुद को नहीं कर पाता हूँ तो फिर मैं अपना फील्ड ही चेंज कर दूंगा, मैं किसी और फील्ड में काम करूंगा। मैं ये बात किया जनरल कैंडिडेट्स के लिए। तो यहाँ पर ओबीसी, एसटी, एससी जो कैंडिडेट्स होता है उसके पास एज क्राइटेरिया होती है थर्टी फाइव ईयर्स तक। वो थर्टी ईयर्स को सिंपली लेता है कि मुझे थर्टी ईयर्स तक तो तैयारी करना ही करना है। आफ्टर थर्टी ईयर्स आपके पास कोई भी ऑप्शंस नहीं बचते हैं प्राइवेट कंपनीज में काम करने की, क्योंकि आपकी एज क्राइटेरिया निकल जाती है वहाँ भी काम करने की। मैं ऐसे बहुत लोगों को जानता हूँ, जब मैं लाइव स्ट्रीम किया हूँ तो ऐसे मुझे कैंडिडेट्स मिले हैं जो कि उनकी एज थर्टी टू ईयर्स हो चुकी है, थर्टी ईयर्स हो चुकी है, वो गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं। मेरे भाई, आप जब इक्कीस साल में ग्रेजुएट हो चुके थे तो अभी से लेकर के दस साल तक आपके पास कोई एग्जाम नहीं निकला। मानता हूँ एग्जाम नहीं निकलती है लोगों की, तो क्या आप इसी के पीछे लगे रहोगे?
आपका दिमाग कब खुलेगा कि आपका ये लाइन नहीं है, आपका ये फील्ड नहीं है, आपको अब अपनी फील्ड स्विच करनी चाहिए। आपका सिर्फ जो एज क्राइटेरिया है गवर्नमेंट के हिसाब से वो सिर्फ आपका एज निकाले जा रहा है और आप फिर बाद में कहीं कुछ नहीं कर पाओगे। जैसे कि आप जैसे कि सपोज कि आपकी थर्टी इयर्स हो चुकी है तो आप बाहर में क्या लगता है आपको कि कोई जॉब मिल जाएगा? एज ए थर्टी इयर्स जहाँ पे आपकी सैलरी साठ हज़ार रुपये होनी चाहिए थी, वहाँ पर आप जब किसी और कंपनी में जाओगे आफ्टर थर्टी इयर्स आप अपनी तीस साल उम्र गवा करके गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करके अगर आप किसी प्राइवेट कंपनी में काम करने जाते हो तो वहाँ पर आपको सैलरी मिलेगा दस हज़ार की, बारह हज़ार की एज अ फ्रेशर। तो आप समझ लो कि आपकी लाइफ कहाँ जा रही है, आप अपने लाइफ को कब बढ़ाओगे, आप शादी कब करोगे और आप दस हज़ार रुपये से बारह हज़ार रुपये से आप साठ हज़ार तक सैलरी कब पहुँचोगे। ये होता है, यही टोटली फैक्ट्स है कि आपको पहले स्टेप्स लेना पड़ेगा अपने लाइफ में कि आप इस समय तक जॉब पाएंगे गवर्नमेंट जॉब में। अगर इस समय तक मुझे जॉब नहीं मिला तो मुझे अपनी फील्ड चेंज करनी करनी है। इसी को कहते हैं गवर्नमेंट जॉब का जाल। आप अपनी सिर्फ उम्र निकाल देते हो। अगर आप जनरल कैंडिडेट्स हो, अगर आपकी भी थर्टी ईयर्स और ट्वेंटी एट ईयर्स टच हो जाती है तो आपके पास ये बहुत सारे ऑप्शंस छट जाते हैं, नहीं मिलेंगे आपको प्राइवेट कंपनीज में अच्छी खासी जॉब। क्योंकि पच्चीस साल में अगर आप आते हो प्राइवेट चीज़ों में तो आपको अच्छी खासी सैलरी और अच्छा खासा अपॉर्चुनिटीज़ है, तब जाकर के आप उसे पा करके आप शादी भी कर पाओगे। अदरवाइज आप सिर्फ फंस जाओगे गवर्नमेंट जॉब के जाल में और फंसे ही रहोगे, आप अपनी उम्र निकालते रहोगे। सपोज that कि राम एंड श्याम दो दोस्त हैं जो कि गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं। राम एक जनरल कैंडिडेट है एंड श्याम एक एस टी कैंडिडेट है जिसके पास फाइव इयर्स की एज रिलैक्सेशन है। सो दोनों राम एंड श्याम किसी गवर्नमेंट जॉब में जॉब पाने के लिए तैयारी कर रहे हैं और वहाँ पर उस एग्जाम की एज क्राइटेरिया है ट्वेंटी एट ईयर्स। जो जनरल के लिए वो ट्वेंटी एट ईयर्स है एंड एस टी को यहाँ पर एज रिलैक्सेशन है, उस हिसाब से उसकी एज हो जाएगी थर्टी थ्री ईयर्स तक वो एग्जाम दे सकता है। सपोज that कि जनरल कैंडिडेट्स को ट्वेंटी एट ईयर्स तक एग्जाम नहीं निकली, उसके फिर लाइफ चले गए, मतलब कि उसके पास कोई और चांसेस नहीं बचे। वो यहाँ पर उसके पास अभी भी चांसेस है अपनी जॉब फील्ड को स्विच करने की, अभी भी चाहे तो वो किसी और फील्ड में आ सकता है। I am talking about कि वो प्राइवेट कंपनी में आ सकता है, हालांकि एज ज़्यादा हो चुका है, ट्वेंटी एट ईयर्स से बहुत ज़्यादा एज है, बट वो आ सकता है। बट वहीं अगर यहाँ पर इसी समय अगर अपने राम दोस्त को देख करके अगर श्याम अगर नहीं सुधरा, वो थर्टी थ्री इयर्स अपनी लाइफ की दे दिया उसी जॉब की प्रिपेयर करते हुए और थर्टी थ्री इयर्स तक उसकी एग्जाम नहीं निकली, तो फिर वो क्या करेगा? उसके पास तो कोई भी फील्ड में आने की चांसेस नहीं है। थर्टी थ्री आप समझते हैं क्या होता है? थर्टी थ्री ईयर्स से अब अपने अपनी उम्र, आधी उम्र ख़त्म कर दी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करते करते। This is called trap. यही होता है जाल। जाल में आप फंसते जा रहे हो, फंसते जा रहे हो एज रिलैक्सेशन के चक्कर में। सो अवेयर रहें।